नमस्कार दुस्तो तो क्यासे आप लोग अब मैंसे बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे कि snapdragon 720G और helio P90 दोनर परॉससार में से कौन सा fetchैथ से baith़र है तो चली इसी वीडियो में यहमें आपको दिखाऊंगा कि», Snapdragon 720G और Helio P90 दोनोर प्रोसेसर में से कौनसा है बेधर और कौनसा है तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो बिना कोई बाख कबाई और ए वीडियो शुरू करने से पहले अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो एक लाइक देदेना अगर वीडियो ना पसंद आए तो वीडियो एक डिजलाइक देदेना तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो तो दोनो फ्रॉसेसर को पॉंपरेशन शुरु करतेंगे pro-5 र कलत से 16e राइकितेक्शर पर और हिली ओ पी 90 बाना है 12 हम अर्कितेक्शर पर पर यीटना कं बुडिशी है जिए प्रिचे मोट सब्द排 करो होता है ईसका मदर्वक्षी हैं के मॉमले में सेमस्टेग असे 727 high SM7125, यह बाला प्रोसेसर लॉंच हुआ है Q1 2020 को, और हिलियो P90 का मोडेल नम्बर है MT6779, और यह बाला प्रोसेसर लॉंच हुआ है Q1 2019 को, इसका मतलब हिलियो P90 एक्जाक्री एक सल पहले लॉंच हुआ है और इसमें अप्टिमाइजेशन एक्पीस थोरा सा काम होगा, अब ह Snapdragon 720G में 2 Hi-Performance Cortex-A76 Core, जिसका Speed के 2.3 GHz और 6 Low-Performance Cortex-A55 Core, जिसका Speed के 1.8 GHz और Helio P90 में 2 Hi-Performance Cortex-A75 Core, जिसका Speed के 2.2 GHz, और 6 Low-Performance Cortex-A55 Core, जिसका Speed के 2.0 GHz तो इस जागा पे Snapdragon 720G बेटर है क्योंकि इसमें better generation core जीजे किया गया है अब हम देखते हैं दोनोर प्रेसर का maximum display support और video playback capability Snapdragon 720G और Helio P90 दोनों में Full HD Plus तक का display का support है दोनों में HDR10 का भी support है और दोनों में हम 4K Ultra HD quality में video playback कर सकते तो इसका वाले display के मालू में दोनोर प्रेसर भीलकुल सेम अब हम देखते हैं दोनोर प्रेसर का network connectivity Snapdragon 720G में Cat15 download link है जिसका speed है 800 Mbps और Cat13 upload link है जिसका speed है 150 Mbps Helio P90 में Cat12 download link है जिसका speed है 600 Mbps और Cat13 upload link है जिसका speed है 150 Mbps Snapdragon 720G में Bluetooth 5.1 support है और Helio P90 में Bluetooth 5.0 support है तो अब देख सकते हैं नेटवर्क के मामल में obviously Snapdragon 720G बेटर है और Snapdragon 720G में Naviq का support है लेकिन Helio P90 में Naviq का support नहीं है Naviq दर असल इंडिया का खुद का GPS navigation system है अब हम देखते हैं दोनोर प्रेसर का maximum camera support Snapdragon 720G में single camera में 192 Mbps और dual camera में 16 plus 16 Mbps का support है और Helio P90 में single camera में 64 Mbps और dual camera में 24 plus 16 Mbps का support है इसके मादा maximum camera support के मामल में Snapdragon 720G बेटर है अब हम देखते हैं दोनोर प्रेसर का storage type support Snapdragon 720G और Helio P90 दोनों में EMMC 5.1 और UFS 2.1 storage type का support है इसके मादा storage type support के मामल में भी दोनों बिल्कुल सें और अगर मैं RAM type support के बात कर दो तो इसमें आप देख सकते Snapdragon 720G और Helio P90 दोनों में dual channel LPDDR4X RAM का support है और दोनों में जो speed वो है 1866 Mbps इसके मादा RAM के मामल में भी दोनों सें जो कि आकर का Realme 6 Pro का score है और Helio P90 का Antutu version 8 में score है 2,13,000 जो कि आकर का OPPO Reno Z का score है इसका मादाब Snapdragon 720G ओबियसली Antutu का मामल में बेटार है अब हम देखते दोनों प्रफेसर का Geekbench score Geekbench version 5 में Snapdragon 720G का single core में score है 569 और multicore में score है 1755 और Helio P90 का single core में score है 377 और multicore में score है 1474 इसका मादाब Geekbench score के मामल में Snapdragon 720G ओबियसली बेटार है तो आप हम देखते हैं दोनों प्रफेसर का सबसार में चीज़ जो कि है graphics card Snapdragon 720G में जो graphics card है उसका नाम है Adreno 618 और Helio P90 में जो graphics card है बुहे PowerVR GM 9446 Snapdragon 720G में जो graphics card का performance वह है 435.2 GFLOPs और Helio P90 में ए जो graphics card का score है 120 GFLOPs GFLOPs मतलब अगर आप कोई game या फिर कुछ भी graphics related काम करते हैं तो किते जल्दी उस काम में जो frame rate या पिर कैसे हैं जो texture मतलब गेम खेलने के बाद हमें जो texture दिखता है वह कितना जल्दी जल्दी रेंडर हो रहा है तो इस मामले में Snapdragon 720G का graphics processing power Helio P90 से लगबग धाई गुना जदा पारफूल है और आपे इस picture में भी देख सकते Centurion mark जो की एक तरता का graphics card score होता है Centurion mark में Snapdragon 750G स्कोर करता है 97 और Helio P90 Centurion mark में स्कोर करता है 82.7 इसका उनला Snapdragon 750G का graphics card Helio P90 से बहुत ही जदा पारफूल है अब हम देखते दोनो पाइसर का AI मतलब Artificial Intelligence score Snapdragon 750G का AI chip बहे DSP692 Helio P90 का AI chip बहे APU 2.0 Snapdragon 750G का AI score 12,000 के असपास और Helio P90 का AI score बहे 20,000 के आसपास तो AI score के मामले में Helio P90 obviously बेटा डे तो आप बारिये इस वीडियो के conclusion की अपने पूरे वीडियो में देख लिया Helio P90 AI score को छोर के बाकि किसे भी मामले में Snapdragon 720G को बिल्कुल भी हरा नहीं बाता तो इसे आम ऐसे ही कह सकते Snapdragon 720G obviously Helio P90 से बेटा डे तो आज का वीडियो अई था कुमीदे एक कॉम्पेरेंस अब कोई परसंद आगा फीचर में आपने आसे कौन-कौन से कॉम्पेरेंस देख में चाहते मुझे ने इसे कॉम्पेरेंस में बताना मैं उसके ओपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा तो मिलते अगले वीडियो पे तब तक stay tuned and always remember think positive be positive thank you